प्रिक बाद आपको स्वागत है रुख करेंगे बड़ी खबर की ओर आज साल का आखरी सूरी ग्रहन भारत के जादतर राजियों में दिखेगा सूरी ग्रहन सुबह चार बच कर 19 मिनट से लगा है सूतक काल सूरी ग्रहन कुछ राजियों में आंची ग्रूप में दिखाई देगा ब्हारत में सूरी ग्रहन शाम करीब 4 बच कर 29 मिनट से शुरू होगा इस सूरी ग्रहन के अवधी लगवक चार घंटे 3 मिनट तक सूरिग्रहन के कारण धार्मिक और शुब मांगली कारियों पर रोक रहेगा आज सूरिग्रहन होने के कारण गोवर्दन पूजा या निकूट भी नहीं होगा सूरिग्रहन का सूर्त काल 12 घंटे सूरिग्रहन के कारण धार्मिक और शुब मांगली कारियों पर रोक रहेगा काशी के जोतिशा चारे चक्रपाने भठके अनुसार आज खंड ग्रास सूरिग्रहन है और ये सूरिग्रहन स्वाती नक्षत्र में तुला राशी पर लगेगा वारनासी में सूरिग्रहन का प्रारंब आज शाम 4 बच कर 42 मिनट पर होगा और सूरिग्रहन का समापन आज शाम 5 बच कर 22 मिनट पर होने वाला है इस तरह से देखा जाए तो आज लगने वाला सूरिग्रहन जो है वो 40 मिनट का होगा लेकिन स्थान के आधार पर सूरिग्रहन के प्रारं बहुत समापन समय में अंतर हो सकता है तो आज साल का आखरी सूरी ग्रहण है ये कारति कामा वस्या के दिधी में लग रहा है सूरी ग्रहण होने की कारण गोवदन पुजा या फिर अंधूट नहीं बनाय जाएगा यह परवकल बनाय जाएगा सूरी ग्रहन के कार्म की धार्मिक और शुक मांगली कारियों पर रोक रहेगा काशी के जोतिशा चारे चुक्र पाणी भट के अनुसार आज खंडग्रा सूरी ग्रहन है और ये सूरी ग्रहन स्वाती नक्षत्र में तुला राशी पर लगेगा वारणसी में सूरी ग्रहन का प्रारंब आज शाम 4 बच कर 42 मिनट पर होगा और ये सूरी ग्रहन का समापन आज शाम 5 बच कर 22 मिनट पर होगा इस तरह से देखा जाए तो आज लगने वाला सूरी ग्रहन 40 मिनट का होगा लेकिन इस्थान के अधार पर सूरी ग्रहन के प्रारं वर समापन समय में अंतर हो सकता है